ये बात है सितंबर 1989 की, जब वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक न्यूज़ हेडलाइन ने लोगों को चौंका दिया। इस न्यूज़ में थी 14 उन कमोडिटी traders के लिस्ट जिनकी की एनुअल कंपाउंड रिटर्न जो थी उस साल की वो हाईएस्ट थी among all the traders and financial institutes, और सारे इंडेक्सेस को उन्होंने बीट कर दिया था। और जो टॉप पे था स्टिग ऑसगार्ड, उसकी रिटर्न अगर आप देखोगे एनुअल रिटर्न 88% से लेके 296% की रेंज में थी। चौंकाने वाली बात यह थी कि ये सभी 14 कमोडिटी traders जो थे टॉप वाले, ये अपने आप को turtles बोलते थे, Richard Dennis के turtles. और इनका जो सक्सेस का जो स्केल था, आप उसको इस चीज से अंदाजा लगाएं कि उस साल जो बार्कलेज था, बार्कलेज का सीटीएस इंडेक्स का एनुअल कंपाउंड रिटर्न था 25% और उनका जो एनुअल रिटर्न का रेंज था वो था 4% से लेके 55%। और अगर आप भी अब सोचने लग गए कि कौन थे Richard Dennis और कौन थे ये Turtle Traders, जो कहाँ से आए थे, क्या करते थे, ऐसा कौन सी स्ट्रेटेजी यूज करते थे कि उनको इतना प्रॉफिट हुआ, तो मेरे साथ अगले कुछ देर तक बने रहिए। मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कौन थे Turtle Traders, कौन थे Richard Dennis और इनकी क्या स्ट्रेटेजी थी जिसको बाद में नाम दिया गया turtle trading system. Turtle trading system की डिटेल्स को समझने से पहले मैं थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट सेट करता हूं। एक बार वॉरेन बफेट सर ने कुछ स्टूडेंट्स को शायद एड्रेस कर रहे थे, तो उसके एक रिस्पॉन्स में उन्होंने जो बिलियनर्स थे अक्रॉस द ग्लोब उनकी सक्सेस को ओवेरियन लॉटरी जैसा कहा। ओवेरियन लॉटरी का मतलब है कि गर्भ में लगी हुई लॉटरी, जब आप पैदा भी नहीं हुए, किस माँ के पेट में हैं, किस घर में हैं, किस कंट्री में पैदा हुए हैं। उनका कहने का मतलब था कि अगर वॉरेन बफेट अमेरिका में पैदा होने के बजाय सीरिया या जिम्बाब्वे में पैदा हुए तो क्या वो वॉरेन बफेट होते? एक आदमी जो फिनलैंड या लग्जमबर्ग में पैदा हुआ उसका करियर बिल्कुल अलग हो सकता है उस आदमी से जो कि अफगानिस्तान या सीरिया में पैदा हुआ या जिम्बाब्वे में पैदा हुआ है, और चाहे वो कितना भी स्किलफुल हो। कुछ इसी तरह के टॉपिक के ऊपर 1984 में Richard Dennis, जो कि उस वक्त के टॉप कमोडिटी ट्रेडर होते थे, one of the most successful trend following commodity trader, वो और उनके एक फ्रेंड William Eckhardt दोनों इसी इसी जैसे किसी टॉपिक के ऊपर बहस करने लगे कि क्या ट्रेडिंग किसी को सिखाई जा सकती है, क्या किसी का बैकग्राउंड, क्या किसी की स्किल्स, ट्रेडिंग स्किल्स मैटर करती हैं, या हम किसी को भी ट्रेडिंग सिखा सकते हैं। इसी बहस को Richard Dennis ने एक चैलेंज की तरह ले लिया और उन्होंने 1984 अक्टूबर में एक न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट दिया। ये एडवर्टाइजमेंट था कि Richard Dennis कुछ traders बनाना चाहते हैं, फ्यूचर के traders बनाना चाहते हैं, and he will teach them his own proprietary trading concepts. और इस एडवर्टाइजमेंट में उन्होंने एक बात लिखी थी कि जो भी प्रॉफिट इस ट्रेडिंग सिस्टम से ये फ्यूचर के traders कमाएंगे उसका कुछ पार्ट ही उनको मिलेगा, क्योंकि जो पैसा इन्वेस्ट होगा वो भी Richard Dennis का ही होने वाला था। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात लिखी थी इसमें वो ये थी कि आपको प्रायर ट्रेडिंग का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी नहीं है, आप किसी भी फील्ड से हो सकते हैं, और हो सकता है आप पहले से ट्रेडिंग जानते हो। कुछ इस तरह का एडवर्टाइजमेंट आया। इस एडवर्टाइजमेंट के बाद बहुत सारी एप्लीकेशंस आई, उनके बाद बहुत सारे सीवीज आए और फिर एक सिलेक्शन प्रोसेस स्टार्ट हुआ। सिलेक्शन प्रोसेस में एक टेस्ट होता था जहाँ पे वो ट्रेडिंग स्किल्स के बारे में नहीं पूछते थे, बल्कि साइकोलॉजी ऑफ द पर्सन, वो क्या उसकी सोच है, वो कैसे अप्रोच करता है, रिस्क एपिटाइट कितना है, और एक आदमी का एक डिफरेंट रिस्क एपिटाइट होता है। तो कुछ उन स्किल्स के ऊपर उन्होंने एक सिलेक्शन प्रोसेस बनाया और इवेंचुअली 21 कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया। सबकी फोटोज तो नहीं मिल पाई हैं, लेकिन जिनकी फोटोज अवेलेबल थी इंटरनेट पे, ये वो कुछ ट्रेडर्स थे जिनको की और कुछ कैंडिडेट्स थे जिनको कि Richard Dennis ने फाइनली सेलेक्ट किया इस प्रोग्राम के लिए, Turtle Trading System सिखाने के लिए। और इनमें से दो या तीन लोग ही ऐसे थे जिनको थोड़ा सा प्रायर एक्सपीरियंस था ट्रेडिंग का। कुछ लोग टीचर थे, कोई अकाउंटेंट था, म्यूजिशियंस थे, कोई कोई स्पोर्ट्समैन था, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स के लोग थे जिनको सेलेक्ट किया। और इन सेलेक्टेड कैंडिडेट्स को Richard Dennis ने turtles का नाम दिया। इसका एक्चुअल टर्टल से कोई रिलेशनशिप नहीं है, ये सिर्फ एक कोइंसिडेंस था कि वो एक बार सिंगापुर गए थे और वहां पे उन्होंने टर्टल फार्मिंग देखी। टर्टल क्या होता है? एक समुद्री कछुआ होता है, big size, not the normal tortoise, एक समुद्री कछुआ। तो सिंगापुर में उन्होंने देखा कि वहां पे turtles की फार्मिंग होती थी, turtles को रियर किया जाता था। तो यहाँ से उनके दिमाग में यह टर्म आई कि क्या मैं ट्रेडर्स को भी टर्टल की तरह रियर कर सकता हूँ, क्या मैं ट्रेडर्स को पैदा कर सकता हूँ, बना सकता हूँ एक फार्म में। इस तरह से उन्होंने इस पूरे सिस्टम का नाम रखा Turtle Trading System. जब सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो गया तो सारे turtles को शिकागो में एक दो वीक की वर्कशॉप के लिए बुलाया गया, जहां पे Richard Dennis ने उनको अपना Turtle Trading System समझाया। इस दो हफ्ते की इंटेंसिव वर्कशॉप में Richard Dennis ने turtles को अपना ट्रेडिंग सिस्टम सिखाया, समझाया, बहुत सारी प्रैक्टिस करवाई, बहुत सारे डिसिप्लिन बेस्ड एक्सरसाइज करवाई। और जब ये लोग रेडी हो गए तो इनको थोड़ा अमाउंट दिया ट्रेडिंग करने के लिए। और जब Richard Dennis पूरी तरह कॉन्फिडेंट थे कि अब turtles पूरे सिस्टम को अच्छी तरह से समझ चुके हैं, तो उन्होंने हर एक टर्टल को वन मिलियन डॉलर दिए जाके ट्रेडिंग करने के लिए और इस सिस्टम को अप्लाई करने के लिए। One million dollar to each turtle, मतलब टोटल 21 मिलियन डॉलर्स उन्होंने दिए। इससे आपको समझ आता है कि Richard Dennis को अपने ट्रेडिंग सिस्टम के ऊपर किस लेवल का कॉन्फिडेंस था। बाय 1989 इन turtles की ओवरऑल कमाई जो थी वो थी 175 million dollars. Media was going crazy after them to understand what strategies they were using, क्या था, क्या मैजिक वैंड था उनके पास कि इतना जल्दी इतना पैसा उन्होंने कमाया। बट Richard Dennis ने turtles के साथ एक सीक्रेसी पैक्ट साइन किया था। वो सीक्रेसी पैक्ट के तहत 1993 तक ये इस trading strategy के डिटेल्स शेयर नहीं कर सकते थे, लेकिन 1993 के बाद turtles ने मीडिया में सारी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज को एक्सपोज किया। Michael Covel, who was one of the very successful turtles, उन्होंने एक पूरी बुक लिखी द कंप्लीट Turtle ट्रेडर, जिसमें उन्होंने पूरी टर्टल स्ट्रेटेजी को, पूरी जर्नी को पूरा उस बुक में एक्सप्लेन किया था। उसके बाद और भी कई बुक्स आई, कई पॉपुलर बुक्स बनी। One of the most successful turtles was Jerry Parker, जो कि बाद में उन्होंने अपनी कंपनीज खोली और बहुत सारे मीडिया में इंटरव्यूज दिए और Turtle Trading स्ट्रेटजीज की डिटेल्स को बताया लोगों को। उसके बाद मीडिया ने Richard Dennis से कई बार पूछा कि अब तो आपके Turtle Trading System को सब समझ चुके हैं, तो क्या इसका ये मतलब है कि अब पूरी दुनिया में बहुत सारे turtles होंगे और बहुत सारे लोग सिर्फ मिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाएंगे? Richard Dennis ने इसका बहुत ही सिंपल सा आंसर दिया कि अगर मैं अपने trading strategy और जो रूल्स हैं उसको न्यूज़पेपर में पब्लिश भी कर दूं तो भी लोग उसे फॉलो नहीं कर पाएंगे, बिकॉज दैट वुड मीन कि आप सिर्फ एक स्ट्रेटेजी के रूल्स पढ़ के आप सोच रहे हैं कि आप सक्सेसफुल ट्रेडर बन जाएंगे। ये तो वैसे ही हो गया कि जैसे कि आप क्रिकेट एक बुक से क्रिकेट पढ़ें कि क्रिकेट कैसे खेलते हैं, पुल शॉट कैसे खेलते हैं, स्क्वायर कट कैसे खेलते हैं और जाके क्रिकेट के ग्राउंड पे शॉट्स खेलने लग जाए। ऐसा नहीं होता। आपको बहुत कंसिस्टेंसी चाहिए, डिसिप्लिन चाहिए, बहुत सारी प्रैक्टिस चाहिए। तो हम थोड़ा सा आगे चलते हैं कि इस दो वीक के वर्कशॉप में Richard Dennis ने turtles को क्या समझाया था, कैसे इस सिस्टम से इंट्रोड्यूस करवाया था। उसमें बहुत सारी थ्योरी थी। बहुत सारे ट्रेडर्स ऐसे थे जो कि ट्रेडिंग के बैकग्राउंड से नहीं आते थे, तो ट्रेडिंग क्या होती है, ट्रेडिंग के कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, प्लस बहुत सारी रीजनिंग सिखाई गई, क्यों ये सिस्टम चलेगा, क्यों ये सिस्टम नहीं चलेगा, कौन सा सेटअप चलेगा, कौन सा सेटअप नहीं चलेगा, जो रूल्स डिफाइन किए हैं उनके पीछे के रीजंस क्या हैं, और अगर आप उन रीजंस में बिलीव करोगे तभी आप एक सक्सेसफुल ट्रेड ले पाओगे। और बहुत सारा डिसिप्लिन और प्रैक्टिस था। इसके अलावा उसके मेन कंपोनेंट्स थे कि एंट्रीज के बारे में बात होती कि कब एंट्री लेना है, कहाँ पे स्टॉप लॉसेस होंगे, कब हमें ट्रेड से एग्जिट करना चाहिए, क्या हमारी टैक्टिक्स होंगी अगर कंडीशंस फेवरेबल नहीं है, कौन-कौन से डिफरेंट मार्केट्स हैं जहां हमें ट्रेडिंग करना है या सिस्टम को अप्लाई करना है, और position sizing is one of the most important component of any trading system. मेरा एक वीडियो है स्विंग ट्रेडिंग के ऊपर जिसमें मैंने पोजीशन साइजिंग के ऊपर बहुत ही स्पेसिफिकली बात की है। मैं आई बटन पे उसका लिंक छोड़ दूंगा, आप ज़रूर देखें उसको। उसमें मैंने एक एक्सेल शीट में एक सिंपल सा एक बेसिक तरीका समझाया कि कैसे आप बहुत ही आसान तरीके से पोजीशन साइजिंग कर सकते हैं। अब हम चलते हैं सिस्टम की डिटेल्स में। प्राइमरीली दो तरीके के सिस्टम थे। सिस्टम वन था 20 डेज और 4 वीक्स ब्रेकआउट सिस्टम, और सिस्टम टू था 55 डेज और 11 वीक्स ब्रेकआउट सिस्टम। इस सिस्टम को अप्लाई करने के लिए उन्होंने बहुत सारे रूल्स बनाए थे। पहला और सबसे इजी रूल था follow the trend, because Richard Dennis himself was a strong trend follower. वो हमेशा ट्रेड करते थे ट्रेंड के साथ में, नेवर अगेंस्ट द ट्रेंड। और यही उन्होंने अपने turtles को भी इस वर्कशॉप में सिखाया था कि never trade against the trend of the market, always go with the trend. Trend अगर नॉर्थवर्ड्स है तो गो लॉन्ग, ट्रेंड साउथवर्ड्स है तो गो शॉर्ट।
Second rule was about investing और trading in diversified markets. Primarily वो लोग कमोडिटी मार्केट में ट्रेड करते थे, लाइक सोयाबीन, कॉफी, कॉटन, और इक्विटीज में ट्रेड करते थे, करेंसी में ट्रेड करते थे, ईटीएफ्स में ट्रेड करते थे। तो Richard Dennis ने यही सिस्टम बताया कि never concentrate your trading into one specific markets. Third rule है थोड़ा टेक्निकल, जिसको हम चार्ट पे भी प्लॉट करके देखेंगे। पहले समझते हैं रूल क्या था। For a long position rule ये था कि 20 डेज में, लास्ट 20 डेज में जिस भी कैंडल ने हाईएस्ट हाई बनाया, अगर वो हाईएस्ट हाई ब्रेक हो जाता है तो हम लॉन्ग पोजीशन लेंगे। और अगर 55 डेज यानी कि सिस्टम 2 पे, सिस्टम 2 पे ट्रेड कर रहे हैं तो the same rule applies for 55 days. 55 days में जिस भी कैंडल ने हाईएस्ट हाई बनाया है, that highest high is broken by the current candle, हम लॉन्ग पोजीशन लेंगे। इसका ऑपोजिट था शॉर्ट पोजीशन, जहां पे कि लास्ट 20 डेज में जिस भी कैंडल, कैंडल ने लोएस्ट लो बनाया है, जब वो लो ब्रेक हो जाएगा हम वहां पे शॉर्ट पोजीशन लेंगे। इसको अब हम एक चार्ट पे देखते हैं। तो अब सिस्टम 1, सिस्टम 2 को एक चार्ट पे प्लॉट करके देखते हैं कि कैसे इस सिस्टम को चार्ट पे प्लॉट किया जा सकता है। ठीक है, उसके लिए मैंने चार्ट ओपन कर लिया। ये है इन्फोसिस का डेली चार्ट। तो यहाँ पे जाते हैं सबसे पहले, सबसे पहले तो हम देखते हैं कि ट्रेंड पॉजिटिव, हमें ट्रेंड को फॉलो करना है, राइट? सॉरी, तो we simplest way of checking the trend is your moving averages, my favourite indicators too. Some people use 100 days moving average, आप 200 days use कर सकते हैं। 100 days कि जब भी प्राइस 100 या 200 days moving average के ऊपर चल रही होती है तो इसका मतलब ट्रेंड पॉजिटिव है। हमने देखा इन्फोसिस में ट्रेंड पॉजिटिव है, चलो very good. Let's try to, let's remove this, let's try to plot system 1 and system 2 here. यहाँ पे हमें मिलेगा एक date range. Take an example, ये एक पोजीशन है जो यहाँ से अगर मैं देखता हूँ 20 days, this is your 20 days range, correct. Now इस 20 डेज रेंज में इसको अगर मैं थोड़ा बड़ा कर लूँ, this is your 20 days range. इस 20 डेज रेंज में 23 हो गया, sorry. What is the highest high? This candle is making the highest high, यानी कि 1477. अभी हाईएस्ट हाई ब्रेक नहीं हुआ 20 डेज में, there is no entry. So let's move ahead. हम आगे चले, आगे चले, आगे चले। जब मैं यहाँ पहुंचा, what is the highest high now? This is the highest high. अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है, नहीं हुआ है। हम चलते जा रहे हैं, आगे चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। Daily we are tracking it. Highest high अभी भी ब्रेक नहीं हुआ, लेकिन जब मैं यहाँ मूव हुआ तो ये हाईएस्ट हाई अब नहीं रहा, अभी नया हाईएस्ट हाई है। This candle has the highest high which is 1373.90. ये मेरा हाईएस्ट हाई है। जब ये ब्रेक होगा विद इन 20 डेज रेंज, तब मैं पोजीशन लूंगा। तो अब हम आगे चल रहे हैं, अभी तक ब्रेक नहीं हुआ, ब्रेक नहीं हुआ। जब ये यहाँ मैं पहुंचा, इस कैंडल ने इस हाईएस्ट हाई को ब्रेक कर दिया। Can you see this? ए मैंने इसको प्लॉट किया। This candle has broken the highest high. This is my entry position as, as per Turtle Trading System of Richard Dennis. ये जो पोजीशन है, ये कैंडल है, this is my position. और Richard Dennis जो थे क्लोजिंग बेसिस पे काम नहीं करते थे, they would not wait for the market to close, वो रनिंग मार्केट में, रनिंग कैंडल में ही ट्रेड लेते थे। तो यहाँ पे वो पोजीशन लेंगे। तो ये हो गया सिस्टम वन की पोजीशन कैसे लेते थे। अब हम सिस्टम टू की पोजीशन समझते हैं। अगर आप यही कैंडल जो थी आपका 55, अगर मैं इसको 20 डेज की जगह 55 डेज की रेंज पे बना दूं, 55, ये 55, 55 डेज की रेंज में सपोज करो हम यहाँ पे होते, 55 डेज ये यहाँ पे होते, this was the highest high within 55 days period, highest high था। और हाईएस्ट हाई कौन सा था? ये था हाईएस्ट हाई, जो कि इस कैंडल ने यहाँ पे ब्रेक किया, ब्रेक कर दिया। अगर मैं फिर सिस्टम टू पे ट्रेड कर रहा होता तो this is my entry position, you see this candle, this candle would be my entry position. और ऐसा बार-बार होता है जब भी आप अप ट्रेंड में, let's take an example here, मैं एक और डेट रेंज लेता हूँ 20 डेज का। This was my highest high, my highest high has not been broken, this is my highest high. Let me draw a long ray line here, this is my 20 days highest high. ये ब्रेक हुआ नहीं हुआ, नहीं हुआ, मैं मूव करता जाता हूँ, करता जाता हूँ और my now I have a new 20 days highest high. My new 20 days highest high is this point. So I will bring my entry point to this level, right? अभी ब्रेक नहीं हुआ है क्योंकि अभी कैंडल कहाँ है, अभी यहाँ पे चल रहा है। अब हम आगे जाते हैं, आगे जाते हैं, आगे। This candle, this candle has broken, right? इस कैंडल ने इस हाईएस्ट हाई को विद इन 20 डेज की रेंज में ब्रेक कर दिया। This is my entry position. कौन सा है मेरा entry position? This candle is my entry position. Running candle में ही मैं एंट्री एंट्री लूंगा। चौथा रूल था टू इग्नोर कंसेक्यूटिव ब्रेकआउट्स, जिसका मतलब है कि अगर अभी एक ब्रेकआउट आया है तो उसको इग्नोर कर दें अगर पिछला breakout was a winning trade यानी कि सक्सेसफुल था। इससे फर्क नहीं पड़ता है कि पिछला ब्रेकआउट आपने ट्रेड किया था या नहीं किया था, लेकिन अगर वो सक्सेसफुल था तो इस वाले ब्रेकआउट को इग्नोर कर देना and wait for the next breakout. पांचवा रूल था स्टॉप लॉस के बारे में। प्राइमरी स्टॉप लॉस था कि जब भी प्राइस, अगर हम 20 डेज का सेटअप यानी कि सिस्टम 1 ट्रेड कर रहे हैं, तो जब भी प्राइस इन लास्ट 10 डेज का लोएस्ट लो को ब्रेक कर देगी तो हम एग्जिट कर जाएंगे ट्रेड से।
और अगर हम 55 डेज का यानी कि सिस्टम 2 ट्रेड कर रहे हैं तो जब भी price lowest low in last 20 days break कर देगी, उसके नीचे चली जाएगी, तो हम एग्जिट कर लेंगे। सेम था शॉर्ट पोजीशन के लिए, यानी कि 10 डेज एंड 50 डे, 20 डेज का हाईएस्ट हाई अगर ब्रेक होगा तो हम शॉर्ट पोजीशन से एग्जिट कर लेंगे। एक बार इसको हम फिर से चार्ट में देखते हैं कि कैसे इसको आइडेंटिफाई करते हैं और कैसे इसको अप्लाई करते हैं। तो अब देखते हैं स्टॉप लॉसेस कैसे प्लॉट होते हैं। लेट्स डिलीट दिस, इसकी ज़रूरत नहीं है। अगर मैंने 20 डेज का सिस्टम से सपोज करो 20 डेज पे मैं यहाँ था, highest high was this one, this was not broken, and if I keep moving ahead, highest high नया highest high बन गया और highest high यहाँ पे ब्रेक हुआ। Let's understand this. Okay, this was the, एक और स्टेप आगे चलते, this was the highest high. यहाँ पे मैंने एंट्री पोजीशन ली होती, इस कैन ये हाईएस्ट हाई था और मेरा एंट्री पोजीशन होता, let me bring it here, यहाँ पे। स्टॉप लॉस का रूल क्या है? लास्ट 10 डेज का lowest low candle, last 10 days का लोएस्ट लो कैंडल मतलब मैंने ये एक 10 डेज का रेंज बनाते हैं। अब हम ये यहाँ पे मैंने एंट्री ली है, इसको 10 डेज कर देते हैं, ये 10 days. Now what is the lowest low candle in this 10 days? This is the lowest low candle. This will be my, एक मिनट इसको, this candle, this candle's low will be my stop loss, right? कौन सा? This candle. This was the simple stop loss rule. This candle will be my stop loss. अब जैसे जैसे ट्रेड आगे मूव करता जाएगा मेरा स्टॉप लॉस भी रिवाइज होता जाएगा, क्योंकि जब मैं यहाँ पे पहुंचूँगा ये कैंडल इस रेंज से बाहर चलेगी। Now my lowest low is this, so my I I will trail my stop loss, क्योंकि अभी तक स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ। I am still going ahead, going ahead, going ahead. 20 days में अभी मेरा रेंज, जब मैं यहाँ पहुँच गया तो मेरा स्टॉप लॉस क्या है, अब ये कैंडल है। और आगे जा रहा हूँ और आगे जा रहा हूँ, 20 डेज की रेंज जब तक चलती है। Now I am moving my stop loss, my stop loss has reached here, और जब मेरा स्टॉप लॉस हिट होगा बाद में मैं एग्जिट करूंगा। Let's take an example in 55 days, 20 days का, let me delete this, let me delete all these. Okay, this, this is where we took the position. Now let's get a range, date range of 20 days. Date range of 20 days, यहाँ पे पोजीशन लिया 20 days. Lowest low within 20 days. This is the candle. No, this, this is the candle that has the lowest low. This candle, this candle is my, sorry, this candle, low of this candle is my stop loss. और इस तरह से हम इसको भी ट्रेल करते हैं। जैसे ही 20 days, sorry, 55 days system 2 आगे प्रोग्रेस कर रहा है, मेरा स्टॉप लॉस नहीं, नहीं हिट हुआ क्योंकि प्राइस वहां जाती जा रही है। इसी तरह मेरा 20 डेज की रेंज में मूव होती चली जाएगी। Now the lowest low in 20 days range is this one. Now मेरा स्टॉप लॉस ट्रेल होके यहाँ आ जाएगा। सिंपल।
नेक्स्ट रूल था जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल था on how to size your positions. उन्होंने उसके लिए अपना एक सिस्टम बनाया था जो कि एक फार्मूला था जो बेस करता था स्टॉप लॉस के ऊपर, मार्केट की वोलेटिलिटी के ऊपर, क्योंकि वो डाइवर्सिफाइड मार्केट्स में ट्रेड करते थे और हर मार्केट की वोलेटिलिटी वोलेटिलिटी अलग-अलग होती थी। और थर्ड उसमें उन्होंने <clears throat> एलिमेंट लिया था 20 DMA of ATR. ATR is average true range. आप इतना समझ लें कि उन्होंने इन तीनों चीजों के मिला के यूनिट्स डिफाइन की थी। And all these turtles were supposed to trade in units. जैसे कि अगर यूनिट है एन, तो वो किसी भी मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं तो उनका पोजीशन साइजिंग रहेगा कि every time they will trade in the multiples of N, और किसी भी मार्केट में फोर एन से ज्यादा का वो ट्रेड नहीं करेंगे। कुछ इस तरह के उन्होंने रूल्स बनाए थे। और सबसे बड़ा और इंपॉर्टेंट रूल था पिरामिडिंग। कभी भी गिरते हुए स्टॉक को एवरेज नहीं करते हैं, ये एक थंब रूल है, आप इसको हमेशा याद रखें। हमेशा विनिंग ट्रेड्स को एवरेज करते हैं या ऐड करते हैं, गिरते हुए स्टॉक्स को कभी एवरेज नहीं करते। और इसी तरह मोटा पैसा बनता है या Moti Rakam बनती है। सो, यही रूल उन्होंने भी बताया था, go big on winning trades. अगर जो भी हमने पोजीशन ली है, जो ट्रेड लिया है, अगर वो हमारे फेवर में जा रहा है तो keep adding more units to it. जो अपना पोजीशन साइजिंग में उन्होंने यूनिट्स डिफाइन किया था, keep adding more units to it by using trailing stop loss and the full of and by following the position sizing rules. तो ये थे मेन रूल्स उस सिस्टम के जो कि आज के टाइम में आप समझ सकते हैं और उनको अप्लाई कर सकते हैं। और सभी रूल्स को कवर करना भी बहुत मुश्किल है क्योंकि वो वीडियो भी बहुत लंबा हो जाएगा और बहुत ज़्यादा टेक्निकल भी हो जाएगा। अब आपके दिमाग में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा होगा, क्या ये सिस्टम अभी भी काम करता है? The simplest answer is melody खाओ और <laughs> देखो समय बदल गया है। 30-35 साल पहले इस तरह की टेक्नोलॉजी नहीं होती थी, लोग नेक्स्ट डे चार्ट्स देखते थे। आज आपको रियल टाइम में सेकंड बाय सेकंड अपडेट मिलता है। एक इलोन मस्क का ट्वीट आता है, अक्रॉस द ग्लोब सारे मार्केट्स के सेंटिमेंट्स बदल जाते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि उनका स्टॉप लॉस था कि पिछले 10 दिन में जिस भी कैंडल ने सबसे लोएस्ट लो बनाया है उसके नीचे स्टॉप लॉस है। आज के टाइम में मार्केट में इतनी ज्यादा वॉलेटिलिटी है कि 10 दिन में शायद आपका 3 बार स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, या एक शेकआउट कैंडल आई तो एक ही दिन में शायद 2 बार स्टॉप लॉस हिट हो जाए। तो थोड़ा वक्त बदला है, लेकिन सिस्टम, ट्रेडिंग सिस्टम बहुत स्ट्रांग है, बहुत कॉन्सेप्चुअली बनाया हुआ है। इसमें कुछ ट्वीक्स जरूर करने पड़ेंगे।